Hello everyone, I am Sonam, welcome back to my YouTube channel APNA VIDYALAY। आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं एक very very most important topic.
इस वीडियो में हम आप सभी को बताएंगे class 12th हिंदी के 22 सबसे महत्वपूर्ण टॉपिक। अगर आप लोग इस 22 टॉपिक को तैयार कर लेंगे तो आपके board exam में हिंदी में आपका 100 में 100 पूरा नंबर आएगा, क्योंकि जो हिंदी का पूर्णांक होता है वो 100 का होता है, ठीक है, इसलिए आपका 100 में 100 पूरा नंबर आएगा। और हाँ, ये जो हमारे 22 वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इससे बाहर आपके board exam में कोई भी क्वेश्चन और टॉपिक नहीं आएंगे, क्योंकि ये जो टॉपिक है बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और यही आपके board exam में आते हैं। तो अगर आप लोग अभी तक हिंदी में कुछ भी नहीं पढ़े तो आप लोग को सिर्फ इस 22 टॉपिक को तैयार करने की ज़रूरत है। अगर आप लोग इस 22 टॉपिक को तैयार कर लेंगे तो आपका पूरे 100 में 100 नंबर आएंगे। तो ये कौन से इम्पोर्टेंट हमारे 22 टॉपिक है, इससे देखने के लिए सबसे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है और चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना है। और हाँ, आप सभी को वीडियो को बिना स्किप के एंड तक देखना है, नहीं तो कहीं ऐसा ना हो जाए कि आपको इस हमारे 22 टॉपिक में से एक आध टॉपिक आप देखना भूल जाएं, इसलिए आपको स्किप नहीं करना है। तो यहाँ पे देखिए जो हमारा फर्स्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक है वह है कि हिंदी के महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न, ठीक है। तो हिंदी के जो ये महत्वपूर्ण बहुविकल्पी प्रश्न है ये आपके board exam में टोटल 10 आते हैं, ठीक है। कितने आते हैं? 10 आते हैं। कौन कौन से होते हैं? जैसे कि आपका गद्यांश और पद्यांश दोनों से आते हैं। पाँच नंबर जो होते हैं 5 नंबर के गद्यांश से और 5 नंबर के पद्यांश से होते हैं, ठीक है। और टोटल ये होते हैं 10 और ये एक एक नंबर का होता है। कितना नंबर का होता है? एक एक नंबर का होता है। तो ये पूरा आपका 10 नंबर का आता है। तो आपको इसको गद्यांश और पद्यांश दोनों से तैयार करने होंगे, जैसे इस तरीके से आपके board exam में, ठीक है, यहाँ पे देखिए दिया हुआ है इस तरीके से कला और संस्कृति के लेखक है, यानी यहाँ पे एक दिया हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन में देखिए यहाँ पे ये हो गया गद्यांश तक 5 ठो, ठीक है। फिर उसके बाद दूसरे क्वेश्चन में 5 ठो दिया हुआ है, ये आपके पद्यांश से रिलेटेड हो गए। तो यही होते हैं बहुविकल्पी क्वेश्चन। इस तरीके से आपको तैयार कर लेने हैं। 10 नंबर बिल्कुल आपके board exam में क्लियर है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने उतना आप लोग सभी तैयार कर लीजिए। ये आपको हमारे चैनल पे वीडियो मिलेंगे, आप लोग जाकर देख सकते हैं बहुविकल्पी क्वेश्चन वहाँ से। फिर उसके बाद देखिए देखेंगे हम नेक्स्ट पॉइंट जो हमारा है, नेक्स्ट दूसरा टॉपिक जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है वह है कि महत्वपूर्ण गद्यांश, ठीक है। अब इसमें देखिए महत्वपूर्ण गद्यांश जो होते हैं वो आपके board exam में 10 नंबर के आते हैं, ठीक है। 10 नंबर के यानी कि गद्यांश आएंगे और 10 नंबर के पद्यांश आएंगे। यहाँ पे देखिए आपकी हिंदी में तो कई गद्यांश दिए हुए हैं, लेकिन जो इम्पोर्टेंट गद्यांश है जो आपके board exam में ऑलवेज आते हैं वो कौन से हैं? तो यहाँ पे देखिए आपको राष्ट्र का स्वरूप जो कि पहला पाठ है, आपको राष्ट्र का स्वरूप का गद्यांश को जितने भी गद्यांश है उसको तैयार कर लेना है।
और हमने भी कई गद्यांश को हल कराकर बताया है, आप लोग तरीका भी जान लीजिए वहाँ पे वीडियो देखकर कि कैसे गद्यांश के प्रश्नों को हल किया जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे देखिए गद्यांश दिया होता है इस तरीके से। ठीक है, यहाँ पे देखिए आप लोग तीसरा क्वेश्चन जो होता है वो गद्यांश का ही होता है, इस तरीके से दिए रहेंगे और पांच क्वेश्चन यहाँ पे दिए रहेंगे और आपको पाँच इंटू टू यानी कि यहाँ पे दस नंबर का रहेगा। ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन जो रहेगा वो दो नंबर का रहेगा। इस तरीके से आपको दस नंबर महत्वपूर्ण गद्यांश पे मिलेंगे। फिर उसके बाद देखिए राष्ट्र का स्वरूप का आप लोग तैयार कर लीजिए और अशोक के फूल जो कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है। देखिए ये जो गद्यांश है वो वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिए ज़रूर। फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट टॉपिक जो है वो सबसे महत्वपूर्ण पद्यांश। ठीक है, अब क्या है तीसरा जो टॉपिक है सबसे महत्वपूर्ण पद्यांश। अब यहाँ पे देखिए पद्यांश में आपको क्या तैयार कर लेना है, पहला है पवन दूतिका, ये भी आपके board exam में टोटल दस नंबर का आएगा। कितने नंबर का आएगा? दस नंबर का। ठीक है, तो पहला है पवन दूतिका जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, यानी कि इसका हर एक पद्यांश जो है पैराग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये आपके board exam में पक्का है कि ज़रूर आता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट पॉइंट है गीत, जो कि महादेवी वर्मा का है। ठीक है, गीत आपके कई लेखक लिखे हुए, लेकिन जो इम्पोर्टेंट गीत है वो महादेवी वर्मा का है, जो आपको तैयार कर लेना है। और इसी में नेक्स्ट पॉइंट है श्रद्धा मनु, जो कि जयशंकर प्रसाद का है, और ये भी जो टॉपिक है इसके हर एक पैराग्राफ बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपके board exam में ऑलवेज आते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए दिया हुआ है घिर रहे थे घुघराले बाल, ठीक है, ये जो है टॉपिक वो श्रद्धा मनु का ही है, तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा, जो कि दस नंबर के आपके board exam में आएंगे, यानी इन तीनों को आप लोग तैयार कर लीजिएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है लेखक का जीवन परिचय। अब आपको लेखक का जीवन परिचय तैयार करना है, जो कि पाँच नंबर का आपके board exam में आएगा। ठीक है, तो इसमें आपको कौन से इंपॉर्टेंट लेखक हैं जिनके जीवन परिचय आपके board exam में कंटिन्यू आते हैं, उसी को आपको तैयार करना है। पहला है वासुदेव शरण अग्रवाल है। ठीक है, ये जो जीवन परिचय है इनका वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये जो जीवन परिचय ये आपके लेसन फर्स्ट का है और लेसन फर्स्ट का जरूर आता है आपके board exam में लेखक का जीवन परिचय। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, इनका भी जीवन परिचय बहुत ही इम्पोर्टेंट है, आप लोग इसको ज़रूर तैयार करके अपने board exam में जाइएगा, क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट है और पाँच नंबर का टोटल आपके board exam में आएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है कवि का जीवन परिचय, ये भी आपके board exam में टोटल पाँच नंबर का आता है। तो पहला जो इम्पोर्टेंट आपको तैयार करना है वो जयशंकर प्रसाद है, इनके जीवन परिचय को आपको तैयार कर लेना है। और आप सभी को अगर देखना है वीडियो जीवन परिचय पे जयशंकर प्रसाद महादेवी वर्मा, तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से आप लोग जाकर देख सकते हैं, क्योंकि हमारे जो APNA VIDYALAY यूट्यूब चैनल है उस पर class 12th हिंदी की संपूर्ण तैयारी कराई गई है और काफ़ी ट्रिक और टिप्स के साथ। अगर आप लोग अभी तक वीडियो नहीं देखे तो चैनल पे प्लेलिस्ट में आप लोग जाकर देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है महादेवी वर्मा, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है, जरूर आएगा आपके board exam में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वो है कि पंचलाइट कहानी का उद्देश्य तथा सारांश, ठीक है। ये जो पंचलाइट कहानी होता है ये आपके board exam में टोटल पाँच नंबर का आता है। तो आप लोग अगर पंचलाइट कहानी को पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, और याद करना चाहते हैं तो चैनल पे वीडियो अपलोड है, वहाँ से आप लोग जैसे एक कहानी नहीं होता है, पहले के लोग कहानी सुनाते थे, उस तरीके से एक कहानी के रूप में हम आपको बताएं, उसको आपको सुनते ही ये कहानी याद हो जाएगी। तो आप लोग इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आप लोग सर्च भी कर सकते हैं पंचलाइट कहानी का सारांश, तो शायद हमारी वीडियो आ जाएगी तो आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। तो पंचलाइट कहानी का उद्देश्य तथा सारांश, आप ये जो पंचलाइट कहानी है ना बिल्कुल ये छप गए हैं क्योंकि ये कंफर्म नंबर होते हैं आपके board exam. तो यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है बहादुर कहानी का उद्देश्य, सारांश तथा कथा वस्तु, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है खंड काव्य। तो इसमें देखिए खंड काव्य जो होता है वो जिला वाइज होता है, यानी ये आपके जिला पे निर्धारित है। जैसे रश्मि रथी हो गए, ठीक है, श्रवण कुमार हो गए, आलोक वृत्त और कई भी रामचरितमानस वगैरह जो भी है, रश्मि रथी, ये सब आपके board exam में आएंगे। तो आप लोग क्वेश्चन बैंक लिए होंगे तो उसमें आपके दिया होगा जिला वाइज, तो आप लोग जिस जहाँ रहते हो, ठीक है, जिस जिले में रहते हो उसी के अनुसार आप लोग खंड काव्य को तैयार कर लीजिएगा। ये आपके board exam में पाँच नंबर का आएगा और टोटल अस्सी वर्ड इसमें आपको लिखने होते हैं, तभी आपको पाँच नंबर मिलेंगे। नेक्स्ट देखेंगे, नेक्स्ट है संस्कृत का सबसे महत्वपूर्ण पद्यांश। अब देखिए संस्कृत जो दिग्दर्शिका होती है उसके सबसे महत्वपूर्ण पद्यांश जो है वो सुभाषित रत्नानी है। ये आपके board exam में जो पद्यांश होते हैं वो सात नंबर के आते हैं, ठीक है, सात नंबर का आएगा टोटल। तो सुभाषित रत्नानी जो है इसका पैसेज दिया होगा, ये पोयम है। आप लोग सुभाषित रत्नानी के पूरे पैरे को तैयार कर लीजिए, पूरे पोयम के अर्थ को तैयार कर लीजिएगा, क्योंकि इसके हर एक पोयम आ सकते हैं आपके board exam में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। इसमें आपको क्या अनुवाद और संदर्भ लिखने के लिए आएगा और आपको दो नंबर संदर्भ पे मिलेंगे और अनुवाद पे आपको मिलेगा टोटल पाँच नंबर, पूरा मिलाकर आपको सात नंबर के आपके board exam में ये क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए जैसे यहाँ पे हम आपको दिखा दें कि किस तरीके से आपके board exam में आते हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे देखिए गद्यांश दिए हुए हैं जो कि सात नंबर के आएंगे आपके board exam में। इस तरीके से दो दिया रहेगा अथवा करके, आपको जो भी आएगा उसका आंसर आप लोग लिख लीजिएगा। दूसरा जातक कथा, इन दोनों को आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। अगर आप लोग दोनों को तैयार कर लेंगे तो इसी में से आते हैं और सात नंबर आपके board exam में क्लियर है। अब यहाँ पे देखिए नेक्स्ट है संस्कृत का सबसे महत्वपूर्ण गद्यांश। अब यहाँ पे देखिए जो गद्यांश होता है ये भी सात नंबर का आता है और हमने आपको पद्यांश भी बताया कि वो सात नंबर का आएगा। तो इसमें आपको देखिए संस्कृत भाषाएं महत्तम जो है इस टॉपिक को तैयार कर लेना है आपको। और नेक्स्ट है महामना मालवी, इसको भी आपको तैयार कर लेना है। ओके, इन दोनों को आपको ज़रूर तैयार करना क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसी में से आपके board exam में आएंगे। और आप लोग अगर इसको तैयार किए रहेंगे तो आपका सात नंबर बिल्कुल board exam में क्लियर है। ओके, फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट टॉपिक है दसवां, वो है कि महत्वपूर्ण मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मुहावरे को ही लोकोक्तियाँ भी कहते हैं। तो आपको जितने भी इम्पोर्टेंट मुहावरे और लोकोक्तियाँ हैं सभी को तैयार कर लेने, यानी आप लोग पाँच से दस तैयार कर लेंगे तो आपके board exam में दो नंबर बिल्कुल क्लियर है, ठीक है, दो नंबर का आता है। तो आप लोग जो भी वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है उसको आप लोग तैयार ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप लोग इसको तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है आपके board exam में संधि विच्छेद आते हैं, तो आपको संधि विच्छेद भी आप लोग पाँच से दस तैयार कीजिए, जिसमें से आपके आ जाएंगे board exam में दो नंबर। ओके, फिर उसके बाद देखिए नेक्स्ट है विभक्ति एवं वचन, इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। आप लोग छः से सात आप लोग तैयार कर लेंगे तो आपके board exam में एक न एक ज़रूर आ जाएगा। नेक्स्ट है शब्द युग, ये भी आप लोग दस से पंद्रह तैयार कीजिए क्योंकि आपका कहाँ से आ जाएगा। आप लोग अगर दस से पंद्रह महत्वपूर्ण तैयार कर लेंगे तो आपके board exam में आ जाएगा उसी में से। ओके, नेक्स्ट है वाक्यों का संशोधन, तो ये आपके board exam में तीन नंबर का आएगा। तो आप लोग इसको दस से पंद्रह संशोधन करके प्रैक्टिस कीजिए डेली, तो आपको वो प्रैक्टिस हो जाएंगे। ओके, नेक्स्ट है, अब नेक्स्ट है अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इसके लिए भी आपको पाँच से दस तैयार कर लेना है, ठीक है। पाँच से दस आपको क्वेश्चन डेली तैयार करना है और आप लोग इतना ही पढ़ लीजिए, आपके पूरे यानी कि अनेक शब्दों के लिए एक शब्द पूरा इसी में से आते हैं। तो आप लोग जितने भी इम्पोर्टेंट है तैयार कर लीजिए। तो देखिए हमारे APNA VIDYALAY YouTube channel पे हमने कई ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो बनाए जिसमें अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, वाक्य का संशोधन, ये सब, ठीक है, और विभक्ति पहचानने की ट्रिक। तो आप लोग जाकर सभी वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। फिर उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट, नेक्स्ट है शब्द अर्थ, अब इसको भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट आपका है सत्रहवां, वो रस है, ठीक है।
रस ये सब जो होता है ये कंफर्म नंबर होती है, तो ये दो नंबर का आपको रस याद कर लेना है। रस में आपको अगर आप ट्वेल्थ में हैं तो आपको पूरे रस को तैयार करने होंगे, ठीक है। जैसे आपका हास्य रस, करुण रस, ठीक है, वीर रस, इन सभी रसों को आपको तैयार कर लेना है। तो ये आपको दो नंबर का आता है। नेक्स्ट है छंद। छंद में भी आप लोग चौपाई छंद, दोहा छंद, इन सभी को तैयार करना है आपको। सोरठा रोला सभी के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट उदाहरण के साथ और बिल्कुल सरल उदाहरण के साथ, चार चार उदाहरण के साथ ट्रिक से हमारे चैनल पे बताए गए हैं, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। और हाँ, एक करेक्ट शिक्षा यूट्यूब चैनल है हमारा, उस पर जो है वो क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ दोनों की स्टडी होती है और काफ़ी ट्रिक के साथ। तो आप लोग करेक्ट शिक्षा यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, उस पर भी डेली वीडियो अपलोड हो रहे हैं board exam से रिलेटेड, ठीक है। और ये सब रस छंद का जो भी वीडियो है उस पर काफ़ी ट्रिक के साथ बताया जा रहा है डेली, तो आप लोग वहाँ से तैयार कर सकते हैं। नेक्स्ट है अलंकार। अलंकार भी आपके board exam में दो नंबर का आएगा और ये सब कंफर्म नंबर होते हैं। इसमें आपको जैसे यमक अलंकार, श्लेष अलंकार, रूपक, ठीक है, उपमा, उत्प्रेक्षा, इन सभी को तैयार कर लेना है। तो आपको वही हमारे करेक्ट शिक्षा पर ही मिलेगा, तो आप लोग ज़रूर जाकर देख लीजिएगा। हमारे चैनल जो है, ठीक है, आप लोग चैनल में जाकर देखिएगा, वहाँ पे हमारे चैनल आपको देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट है पत्र लेखन। तो पत्र लेखन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोग जब पत्र लेखन का तरीका नहीं जानेंगे तब तक आप लोग पत्र लिखेंगे भी तो आपका गलत हो जाएगा। इसलिए आप लोग पत्र जो होते हैं सफाई के पत्र, ठीक है, और यहाँ पे ऋण लेने हेतु बैंक के मैनेजर को पत्र और जो भी इम्पोर्टेंट पत्र है आपको तैयार कर लेना है, क्योंकि ये पत्र जो होता है ये भी आपके board exam में बहुत ही इम्पोर्टेंट है और टोटल छः नंबर के आते हैं, तो आपको तैयार कर लेना है। नेक्स्ट है सबसे अधिक नंबर का आने वाला टॉपिक, वह है निबंध, ठीक है। निबंध को भी आपको तैयार कर लेना है। निबंध में आपके इम्पोर्टेंट जो निबंध है वो जैसे हो गए पर्यावरण प्रदूषण समस्या और समाधान, ठीक है, तो आपको इसको तैयार कर लेना है, जो कि हमारे चैनल पे ही मिलेंगे और काफ़ी ट्रिक के साथ हमने बताया है। आप लोग पर्यावरण प्रदूषण के निबंध जो है इससे रिलेटेड हमारे चैनल पे वीडियो जरूर जाकर देख लीजिएगा। नेक्स्ट है आतंकवाद समस्या और समाधान, तो ये भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है कोरोना वायरस, तो ये भी हमारे चैनल पे अपलोड है, टोटल नौ नंबर का आएगा निबंध, तो ये भी तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है भारत में जनसंख्या वृद्धि की समस्या, ये भी आप लोग तैयार कर लीजिएगा। नेक्स्ट है भारत में बेरोजगारी की समस्या। इन सभी इंपॉर्टेंट जितने भी निबंध है सभी को तैयार कर लेने हैं, ठीक है।
और ये 22 टॉपिक आपको अप, आपके board exam में हिंदी में 100 में 100 पूरे नंबर दिलाएगा। तो आप लोग इस 22 टॉपिक में से एक भी टॉपिक तैयार करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और आप लोग इस 22 टॉपिक को तैयार कर लीजिए और हिंदी में 100 में 100 पूरा नंबर लाइए। और हिंदी की संपूर्ण तैयारी हमारे चैनल पर कराई गई है, आप लोग विद्यालय APNA VIDYALAY के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा।
आपको ये वीडियो कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक बड़ा सा लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे द्वारा भेजी गई सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। कमेंट करना ना भूलें। Thank you, all the very best, bye bye.